गाइज अबने बहुत बार flying cars का concept सुरा है और बहुत सी कंपनिया ये दावा करती है कि उन्होंने वर्ड की पहली flying car बनाई है लेकिन हकीकत में इतिहास में पहली बार किसी car ने दो cities के बीच में उडान भरी है जी हाँ गाइज ये कार नमा हुआ है ये उरोप के स्लोवाकिया में जहाँ पर BMW इंजन वाली एक कार ने वाकई में स्लोवाकिया के दो cities के एरपोर्स के बीच में उडान भरी और लगबग 35 मिनट हवा में रहने के बाद उन दो cities के बीच की 80 किलोमेटर की दूरी को तै किया और लैंड होने के बाद वो नोर्मल स्पोर्स कार में कनवर्ट हो गई इस कार को एर कार का नाम दिया गया है और इसे स्लोवाकिया के ही डिजाइनर स्टीफिन क्लेन ने डिजाइन किया है दिकी बात यह है कि इस कार को एक्चली नोर्मल पेट्रोल फंक के फ्यूल से उडाया गया था और चलाया भी गया था तो क्या बाके में फ्लाइंग कार्ज का जमाना आने वाला है